नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं सूपर फास्ट छतीस गड़ मैं हूँ आपके साथ रतु ग्यानवारी सबसे पहले बाद जश्पुर की संसद्य सच्चव यूडी मिंजु के खिलाफ नाराजगी सर्वेश्वरी आश्रम के भगतों में नाराजगी है पुतला दहन करते हुए ये लोग नजर आ रहे हैं सर्वेश्वरी आश्रम के भगतों में नाराजगी साफ तोर से देखी जा सकती है अधिकारी की पोस्टिंग में आश्रम का नाम लिये जाने पर भगत भड़क गए हैं जंजाती सुरक्षा मंच ने पुतला भी दहन किया है ये तस्वीरें आपके साब ने बड़ी संख्या में लोग पतला दहन करती हुए नजर आ रहे हैं तो वहीं पुलस रूखती हुई नजर आ रही है विधायक ने अपना रंग दिखा ही दिया जिस तरह से एक जल्शन साधन विभाग के जो जीला के अधिकारी को ट्रास्फर करने का बात उस छिठी में लिखा गया है आप देख सकते हैं कि किस तरह से हिंदू की आस्था सोगड़ा आश्रम जस्पुर वासियों की ही नहीं पुरे देश की आस्था है लाखों करोडों हिंदू की आस्था का केंद्र है उस संसा को बदनाम करने के लिए बिधायक जीने चिठी लिखते हैं एक छोटा सा अधिकारी के लिए और चिनहंकित करके बोलते हैं कि ये सोगड़ा आश्रम से संबंदित है आना जाना करता है काफी ज़्यादा लगाव है ये दर्शा करके चिठी लिखने का अगर काम करते हैं तो आज बिधायक जी अपना विचार को बैक्त कर दिये अपना असली रूप को दिखा लिए एक तरफ से हिंदों का चोला ओड़कर दिखावा करने का कोसिस करते हैं आज उनका मन की बात जुबान से निकलाया है यहां का तफाकतित में लिए जिसका यूडी मेंज काते हैं उसको धिकार करता हूं मैं तो उनको सर्माना चाहिए हिंदुत की बात करके राजनिती करके और लोगों को बेकूप बनाना और दुसरे तरफ लाखों हिंदुओं को सोगड़ा के नाम पर चोड़ पहुचाने के काम करना यह बरदास्त नहीं होगा तो यूडी मिंच के खिलाफ नाराजगी की तस्वीरें आप तेख रहे हैं सर्वेश्वरी आश्रम के भक्तू में नाराजगी साफत और से नज़रा रही है अधिकारी की पोस्टिंग में आश्रम का नाम लिए जाने पर भक्त भड़क गए है जदा जानकारी के लिए दीपक हमारे साथ जुड़ गया है में जहेरे में लोगों की नाराजगी जो है खर लगतार बढ़शा रही है सवाज के हर वर्ग जो है यहां पर विजैक के कृटत से नाराज हैं और भाजपा है वह सामने आई के जा समें आई है वहीं आदिवासियों का नेत्रत करने वाला जन जाती है सुरक्षा मंच के हजारों लोग जो है वो दुदुदा में इकट्टा हुए थे और वहां भी जो है आदिवासियों ने भी संसदिय सचिव का पुत्दा रहन किया और उनके खिलाब जम पर नराजगी यहाँ पर जाहि शहरू क्यूं को जो है उस इस बात से नाराज है कि जो आसरम जो है एक धारमी का केंट्र रहे लाकों लोगों की आस्था, उस आस्रम से जूड़ी हुई है और उस आस्रम का नाम राजनेतिक घट्नाउं में शामिल किये जाने से लोगों की आस्था को ठेस पहुचा है और बात को देकर जगातार जो है बिरोध प्रदेशन बढ़ता जा रहा है और आने वादे दिनों में यह अन्दोजन और तेज हो सकता है वही अब तक संसादिय सची यूडी मेंज का बयान या कोई भी प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है ना खुलकर वो सामने आय की जो प्रदेश के जो आला नेता हैं और जो बड़े मंतली हैं वो अक्तर जो है और ऐसे इस दौरान इस तरगे पत्र के सामने आने के बाद कहीं न कहीं सनसद्य सच्चिव की मुखिए बड़ती नजर आ रही है और उसकी जो प्रियता है उस पर भी कहीं न कहीं शवाजिया निशान यहां पर ख़़ा हो रहा है जी बहुत बहुत शुक्रिया दीपक जानकारी को साजा करने के लिए हड़कम मचा हुआ है पैरी नदी में प्रतिबंद के बाद भी धडल्ले से अवैद खनन जारी है प्रतिबंद के बाद भी रेत माफ्याओं के होसले इतने बुलंद है कि देखे कैसे धडल्ले के साथ दमंगई पुर्वक अवैद रेत का उत्खनन करवाय जा रहा था और यह यहां पर देखे खनी विभाग मौके पर पहुंच कर दोनों चैन माउंटेन को सील कर रहे हैं यह कुटेना रेत घाट है जो पांडू का थाना छेत्र के सिरकटी आस्रम से लगा हुआ है और यहां चार और आप देखेंगे तो काफी मात्रा में रेत का वैद उत्खनन किया जा चुक है है और कर रहे थे और लाकर रुपे की राजस की चोरी यहां पर किया गया है दबंगाई पुरुवा की रेत खदान संचाली थो रहा था और इसे देखें खनी जबाग के करमचाली पहुचकर सील करने की बड़ी कारवाही कर रहे हैं दो चैन माउंटेन यहां प पर अवैद तरीके से रेत का उत्खनन किया जा रहा है कई यह गाड़ी यहां से रेत का परिवाहन कर रहे हैं और अभी खनी जबाग के दिकारी पहुचकर दोनों चैन माउंटेन को उसील करने की एक बड़ी कारवाही किया जिससे हड़कम यहां पर मचा हुआ है गरिया ब माउंटेन को सील करने की एक बड़ी कारवाही की है जिससे हड़कम मचा हुआ है और इस इलाके में भी प्रतिबंद लगा हुआ है पून रूप से लेकिन रेत माफियाओं के होसले बुलंद हैं वहीं दबंगई पूर्वक रेत खदान को संचालित कर रहे हैं लेकिन आज जो कारवाई हुई है एक बड़ी कारवाई है और खानी जी भाग ने दोनों चैन माउंटेन को सील कर दिया है देखने होगा कि इनके खिलाप आगे क्या कुछ बड़ी कारवाही की जाती है न्यूजर टिंग के लिए गरियाबन से शेक इम्रान दमतरी में धडलले से अवैद प्लाटेंग पर प्रशासन ने बुल्डोजर चला दिया है शेहर के आसपास कुल छे तकानों पर बुल्डोजर चला करके कच्ची सड़क को तोड़ दिया गया था और मुरम भी जब्त की गई है इस कारवाई में राजस वभाग के साथ नग दिलवली मची हुई है अभी जिला प्रशासन के सग्यान में यह आया कि आप राधिकरी तरीके से डौलफ के जा रहे हैं और कालनाजर जो आवे तरीके से कालनाजर मतलब बिकास करने जा रहे हैं तो यह चुकि कानोनिर उससे अवेद है और हमने देखा पाया कि निच्चे जिसमें सडक नहीं होने की वज़े से ग्रामील बारश में भीखते हुए एक मरी इसको खाट पर लिटा कर एमबुलेंस सक ले गए थे खाबर दिखाये जाने के बाद संसदीय सचिफ चिंतामणी महराज और जिला प्रशासन की टीम गांफ पहुची और ग्रामलों की समस्य जिसके बाद ततकाल सलक पर डस्ट गिराना शुरू कर दिया गया ताकि आवागमन शुरू हो सके इसकाम में संसदीय सचिफ चिंतामणी महराज ने भी इश्रंगदान किया साथी मौनसून के बाद सलक बनाने का भरोसा भी दिया आपका बहुत-बहुत हार्दिक दिल से धन्यवाद पूरा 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 पबलिक यहां का धन्यवाद करती है आपका नीज रिपोर्टर वाले जितने भाईया है आप लोग आए हम लोगों को मदद किये आपके चलते हमारा रोड भी बन गया और बहुत कूछ का ल अधार में कोई नहीं आता था पहले लेकिन हम लोग का एक दुचार जने और थे मेडिया वाला थे हम लोगों को सब जने बहुत अच्छा साथ दिये कि हमारे चिंता मडी मतलब की विधायक को यहां याना पड़ा अच्छा से मतलब हम लोगों को अस्वासन देके गए हैं क कि हम लोग रोड बनाएंगे अब काम भी चालू आमाडार में बहुत अच्छा से करवाद दिये हैं इसमें अगर हम डश्ट डलवा देता हैं तो यह बर्शात आराम से निकल जाएगा और इसमें विभाग वाले को मैं बोला हूं कि बर्शात निकलने के बाद इसमें डवल पर खबर दिखाये जाने के बाद पंडरिया मुगेली मुख्या सलक की रिपेरिंग का काम भी शुरू हो चुका है सलक पर बड़े बड़े गड़े होने की वज़े से इस पर हमेशा हाथ सों का डर बना रहता था अब इस सलक की रिपेरिंग होने से राहत मिलने की उमीद है दुर्ग के गिर्धारी नगर में हुई हत्या का खुलासा हो चुका है शादी शिदा प्रेमी प्रेमिका ने यू जनाबत तरीके से हत्या की वारदात को अंजाम दिया था और अपना अफराग छपाने के लिए एक 90 वर्षिय महिला की हत्या कर दी और उसके शेफ को जलाकर राख बना दिया मामले में प्रेमी प्रेमी का सहेट तीन आरोपियों को गिरफतार कर लिया है उसने ये बात बताई कि उसका एक उमेश शाहू नाम के विक्ति के साथ संबंध था पहले से और वो आगे का जो जीवन है उसे के साथ बताना चाते थी तो इन लोगों ने मिल करके इस तरह की कहानी बनाई थी जिसमें उमेश शाहू जो कि वहाँ पे एक मेडिकल प्रैक्टिशनर टैप का काम करता है उसके मेडिकल की दुकान भी है उसके यहां पे एक मरीज इलाज कराने आई थी सुर्जा भाई जो 90 वर्ष के महिला थी उसको पहले इसने बिहोश करके तक यह से इसका मुँ दबा करके उसकी हत्या कर दी हत्या करने के पश्चात मोहन नगर में घटना स्थल पे उसकी बोड़ी ला करके रख दिया और साथ में जो कुछ जेवर हैं जो सुप्रियाया दौक वो भी बोड़ी के पास में रख दिये ताकि जलने के बाद ये संदेव के सुप्रिया यादों की ही बॉर्डी है बिलास्फुर्ट से बड़ी खबार सेम भुपेश बगेल के पैर के पास साफ पहुचा बीदिया से बादचीत के वक्त साफ पहुचा सीम ने सुरक्षा कर्मियों को साफ को मारने से रोखा तुर्फब भुद्ध थे बड़ी खबरेज्जे वासियों को सियम ने बड़ी सोगाथ दिये असे मंगेल बड़ी सौगाद दिये ग्राम पंचायद बोरिंग को नगर पंचायद बनाने का एलान कर दिया है नगरपाली का महसमुत को नगरपालिक नेगम बनाने की घुषणा की है कंपोज़ड बिल्डेंग के नर्मान को बजट में शामिल करने की भी घुषणा की है अगले साल के वजट में शामिल करने की घोशना उनके द्वारा की गई है बिलासपुर से बड़ी कबर है 2 सतंबर को राहूल गांधी 36 गड़ आएंगे कारिक्रम में राजीव यूवा मितान के सब ही यूवा शामिल होंगे सियम भुपेश भगेल ने इसकी जानकारी दी है दो सितंबर को राहूल जी रायपूर आ रहे हैं और जिसमें राजी यूवा मितान क्लब के सब सदस्व लोग उपस्थित रहेंगे लाखों के तादात में उसमें रस्मी जी रहेगी ऐसा नहीं है लेकिन यूवा का सम्मिलन होगा हो चुनावी साल में बीजेपी लगातार कॉंग्रस पर हमला बोल रही है बीजेपी में महापना गांधी के नाम पर शुरू किये गए रीपा योजना में चकना बेचने का आरूप लगाया स्वसायता समू की महिलाओं से चकना और पानी के पाउच बनवाने का आरूप लगाया रीपा योजना के पाटन चेत्र में गलत इस्तिमाल का भी आरूप लगाया पाटन उत्तर मंडल अध्यक्ष लोकमनी चुंद्राकर और दुर्गजला पंचाथ सदस्य हर्शा चंद्राकर ने कई आरूप लगाया हमारे पाटन चेत्र के ग्राम पुंडा जहां पे रीपा योजना लागू है चल रहा है वहां पे समू की बहनों दौरा ये एक गिलास है और इसके अंदर में ये मिक्सर और ये पानी पाउच ये तीनों को डाल के इन लोग वहां दस रुपे बेचर है हालाकि इसमें मारपी नहीं लिखा है पर मैं जहां से इसको खरीदा हूँ उसका कहना है वो दस रुपे पे म अंदाज लगा सकते हैं कि दीपा जैसी योजना से सराफ पिने वालों के लिए उपेज बगल सरकार क्या सुईदा दे रहे हैं रायपूर से बीज़ेपी सांसस सुनील सुनी ने चुनाव अधिकारी पर निशाना साथ है उन्होंने कहा कि लोग बदाता सूची के नाम जुलवानी के लिए भटक रहे हैं फॉर्म चै और साथ निशुल कदीना है लेकिन वो उपलब्द नहीं हैं मदाता सूची में नाम जुलवानी के लिए लोग हताश हैं और निराश हैं उन्होंने कहा कि 30 अगस तक नाम जुलवानी का अंतमदन हैं लेकिन नाम जुलवानी में अधिकारी मदद नहीं कर रहे हैं बीजेपि निर्वाचन आयोक से 16 सतंबर तक तारीख बढ़ानी का अरूरोध किया गया असी के साथ ही उन्होंने कॉंग्रेस पर भी हमला बोला कुछ कॉंग्रेस के लोगों ने बड़ी ताजाद के अंदर में अपने अपने विधान सभावों में फर्जी नाम जुड़वा है जिसके प्रमान भी हमने पिछले दिनों दिये लेकिन जितने हमने प्रमान दिये थे उदने नाम कटे नहीं है तो यह जो सरकार की जो सिथिलता है और चुनाओं आयोक के पास में परियाद पैसा है और खासकर सरकार भी अगर चाहती है कि 36 रड़ के अंदर में निश्पक्ष चुना हो तो अपनी योजनाओं के आप विज्यापन देते हैं करोड़ों अर्वों रुपए खर्च करते हैं लेकिन एक व्यक्ति को मत का अधिकार मिले उसके लिए विज्यापन देने के लिए सरकार के पास में पैसा नहीं है वाल राइटिंग के लिए सरकार के पास में पैसा नहीं है जन हित में जन जागरण के लिए सरकार के पास में पैसा नहीं है क्योंकि सरकार जो है वो फर्दी मत के अधार पे अपने आपको जिताने को असफल प्यास कर रही है अभी विधान सभा के चुनाओं शुरू नहीं हुई है और भाजपा के नेता हार की जिम्मेदारी लेने से बचने के लिए बहाना बनाना शुरू कर दी है सांसा सुनिल सोनी को बताना चाहिए कि उन्होंने चार साल में कितने नए नाम जुलूआ हैं कितने नामों को हटवाए हैं और जहां आपत्ती थी क्या उनमें आपत्ती दर्श कराय थे असल मायने में विधान सभा के आम चुनाओं में भाजपा की करारी हार अभी से भाजपा नेताओं को दी देए